हाई फ्रेंद्स वेलकम टू माई चैनल तो आज मैं आप से किसा शेयर कर रही हूँ मज़ेदार नाश्टे की रस्पी सिर्फ पांच मिनट में हम इसे तयार करेंगे अंडे और ब्रेट का मज़ेदार नाश्टा तो चलिए बनाते हैं तो इसके लिए मैंने यहाँ पे अंडे अठे अचछे से तोल लेंगे यहां पे गाली और यहां पे यहां पे चोटा चमच ठालाए हैं और यहां पे नमक डालेंगे कर लेंगे देखिए ये अच्छे से रेडी हमें अच्छे से इसे फेटना है देखिए इस तरीके से तो अब ये तयार है अब हम चलते हैं आगे की तरफ तो यहाँ पे मैंने लिया है ब्रेड हमें इसकी साइट्स वगेरा के पार्ट कुछ भी कट नहीं करने हैं बस यहाँ पे हमें सिंपले ऐसे ब्रेड को लेना है और जो हमने अंडा फेट के तयार किया था अच्छे से इसमें हमें इसे डिप कर देना है अच्छे से फिर चलते हैं आगे की तरफ यहाँ पे दीखिए हमने पहले से तेल गरम करके रखा था इसे अच्छे से फैलाएंगे सारे पैन में और इसमें हम डाल देंगे ब्रेड अंडे में डिप करके अच्छे से यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसे भी डाल देंगे और फिर हम इसे एक मिनट तक पकने देंगी एक साइट पर एक मिनट हो जाने के बाद हमें इसे तुरंट दूसरे साइट पर पलट देना है ध्यान से तो यहां पर देखिए हम इसे दूसरी साइट पर पलट देंगे यह जला भी नहीं है बहुत अच्छी तरीके से लाल भी हो गया है पक्के अब हम दूसरी साइट इसे दूसरी साइट पलटने की तुरंट बाद हमें बस 30 सेकेंड तक मुश्किल से इसे सेखना है, 30 सेकेंड बाद हमें तुरंट इसे निकाल लेना है, इस तरीके से तुम्हें आपको दिखाती हूँ, बस यहाँ पे देखिए, कितना बढ़िया कलर भी आया हमें बहुत नहीं दूसरी साइट यहाँ पे देखिए, हम निकाल लेंगे इस तरीके से, कितना प्यारा लुक आ रहा है और जट पर सिर्फ 5 मिनट में पूरा प्रोसेस होके तयार हो जाता है, और कितना जादा टेस्टी बन के तयार होता है, अंड़ा ब्रेट टोस्ट आप इसे जरूर ट्रा है, आप इसे जरूर ट्राइ करें, और यहाँ पे मैं आपको तोड की चेक करके भी दिखाती हूं, देखिए, कितना प्यारा लुक आ रहा है, साथ में टेस्टी बहुत जादा कमाल का होता है,